हेलो नमस्कार दोस्तो टेक्निकल बगिल मैं आपका स्वागत है और मैं आपका दोस्त देपल बगिल दोस्तो आज मैं आपको वीडियो में बताने वाला हूँ अगर आप लोग Android Mobile यूज़ करते हैं प्लेयो स्टोर में जाके देखते हैं कि यह मेरी अप्लिकेशन अप्डेट हो रही है कि नहीं हो रही है कहीं ऐसा तो नहीं कि मेरी अप्लिकेशन अप्डेट मांग रही हो या फिर ओपन करने के बाद अप्डेट का ओप्सन आ रहा हूँ तो कैसे आप लोग सारी अप्लिकेशन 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 अप्लि हमें करना क्या है सबसे पहले तो हमें play store को open करना होगा तो चलिए play store को मैं open कर लेता हूँ तो open कर लेते हैं open करने के बाद यहाँ पर जैसी आप open करेंगे तो आपको gmail account को यहाँ पर open करना होता है अगर आप लोगों को नहीं update now और यहाँ पर जितनी भी अप्लिकेशन अप्डेट लिखा हुआ है चुकि 30 अप्लिकेशन यहाँ पर देख सकते हैं लिखा हुआ है कि 30 अप्लिकेशन आपकी ऐसी हैं चुकि आपके फॉन में इंस्टोल तो हैं लेकिन अभी अप्डेट नहीं हुई है तो आप इन्हें automatically सभी अप्लिकेशन को अप्डेट कर सकते हैं एक ही साथ तो वह मैं आपको बताता हूँ कि कैसे आप लोग यहाँ पर सभी अप्लिकेशन को एक ही टच पे करना स्टार्ट कर सकते हैं तो यहाँ पर जैसे आप अप्डेट नहीं पर क्लिक करेंगे तो आपको three step follow करने होते हैं जैसे कि मैं दिका देता हूँ accept और दुबारा आपको accept लोग क्लिक करना है तो जैसे आप लोग तीनों step follow कर लिए तो उसके बाद automatically सारी application अपकी अपडेप होना स्टार्ट हो जाएगी तो यहां पर देख सकते हैं कि सारी अप्लिकर्सण ऑप्डेट होना स्टार्ट हो चुकी है, और मैं आपको एक वर चीज़ यहां पर दिखा देता हूं, मोबाile data को बचा सकते हैं या ज़नी कि अगर हम लोग चाहते हैं कि मैं मोबाile data on करूँ तो हमारा जो डाटा है वह सिर्फ ऑ सिर्फ खर्च ना हो जाये सिर्फ application को update करने में 끝나 part क्या क्या करूँगा कि कि मैं यह दिके मैंने क्या कर रखा है किampa wifi नहीं कर रखाया तो मैंने इसलिए Wi-Fi पे कर रखा है कि मेरा mobile का data खर्च ना हो और Wi-Fi का अगर किसी का connect हो जाता है तो उसके द्वारा मेरी जिदनी भी application है वो update हो जाए और उपर आपको मिल जाता है do not auto अगर आप लोग इसको select कर लेते हैं तो इसको select करने के बाद जब भी आप लोग mobile का data उन करते हैं या फिर किसी के भी Wi-Fi से अगर आप लोग connect हो जाते हैं तो आप लोग कोई सी भी application update नहीं कर पाएंगे जब तक कि आप उसे allow नहीं करते हैं तो इससे होता क्या है कि जब भी अगर आप लोग हमारे क्या पता हमारे घर का Wi-Fi हो जिसमें कम MB बची हो और अगर हम लोग उससे connect हो गए तो हमारी application update होना start हो जाती है और हमारी सारी MB खतम हो जाती है अब बीच वाले पर हम लोग connect कर लेते हैं तो उसके बाद हम लोग mobile के data से update कर पाएंगे तो friends उमीद है अगर आप लोगों को यह वीडियो अच्छी लगियोगी अगर आप लोगों को इछी लगिये तो प्लिस लाईकन्ट शेर जरूर करिएगा और हमारे न्यूओ लेटिस वीडियो देखने के लेक। चैनल कोशब्स्राइब करना होगा तो चैनल को सब्स्राइब और notifikiशन बैल को on करे, thank you for watching this video, आपका दिन सुब रहे